जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप मेरे पीछे एक डॉक्यूमेंट देख रहे होंगे। दोस्तों, ये डॉक्यूमेंट मैंने एक लेटर से लिया है और दोस्तों उस लेटर को मैंने ट्रांसलेट करा है हिंदी में ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। दोस्तों, ये जो लेटर बनाया गया था, यानी जिससे मैंने ये डॉक्यूमेंट लिया है, ये लेटर बनाया गया था साबका सैनिक संघर्ष कमेटी ने। और दोस्तों ये लेटर उन्होंने भेजा है प्रेसिडेंट को, प्राइम मिनिस्टर को, डिफेंस मिनिस्टर को। दोस्तों मैंने उस लेटर में से कुछ पॉइंट लिए हैं और दोस्तों आज मैं उस पॉइंट के बारे में आपको बताना चाहूंगा। दोस्तों ये जो पॉइंट है ये है Msp पे जो उन्होंने लिखा था। क्या लिखा है दोस्तों इसमें? महोदय, हम सबसे पहले सैन्य सेवा वेतन यानी Msp के बारे में बात करना चाहेंगे कि छठे वेतन आयोग ने पहली बार 2006 में Msp की सिफारिश की थी, जिसे उस समय केंद्र सरकार ने स्वीकार लागू किया था। महोदय, यूरोपीय देशों में Msp दिया जाता था, जिसे देखते हुए भारतीय सेना के अधिकारियों ने Msp की मांग की थी। महोदय, आज तक जितने भी वेतन आयोग बने हैं उसमें केवल सेना के अधिकारी ही नियुक्त हुए। और जब छठे वेतन आयोग ने सैन्य सेवा पर Msp लागू करने की सिफारिश की तो यह आश्चर्य की बात थी, क्योंकि छठे वेतन आयोग ने सिफारिश की थी कि सैन्य सेवा वेतन यानी Msp जवानों को एक हजार रुपए और अधिकारियों को छह हजार रुपए प्रति माह दिया जाए। लेकिन एक क्लास वन सिविल ऑफिसर ने आपत्ति जताई कि यूरोपीय देशों की तर्ज पर हमें मिलिट्री सर्विस पे लागू करना चाहिए, वहां Msp सैनिक और अधिकारी को समान रूप से दिया जाता है। यानी दोस्तों ये कंपैरिजन कर रहे हैं यूरोपियन कंट्री का कि वहां पर इस तरीके से दिया जाता है तो वो सेम चीज भारत में भी लागू हो। और यहां हम जवान और अधिकारी के सैन्य सेवा वेतन यानी Msp में इतना बड़ा अंतर डाल रहे हैं जो क्रय नहीं है। तो केंद्र सरकार ने सैन्य सेवा लागू की थी जवानों के लिए दो हजार रुपए और अधिकारियों के लिए छह हजार रुपए। बिल्कुल सही बात कही दोस्तों इन्होंने। आगे क्या लिखा है, अब यहां सवाल उठता है कि वेतन आयोग में बैठे सेना के अधिकारी चाहते हैं कि दूसरे देशों में मिलने वाली सारी सुविधाएं हों, लेकिन केवल अधिकारियों के लिए। वे नहीं चाहते कि जो सुविधाएं दूसरे देशों के जवानों को दी जाएं वे सुविधाएं हमारे सैनिकों को मिले। दोस्तों ऐसा तो ऑफिसर्स ने नहीं कहा। यानी दोस्तों Msp को इक्वल कराने के लिए भी ये ऑफिसर्स की Msp डाउन कराने के चक्कर में है। वेतन आयोग में बैठे अधिकारी सिर्फ अधिकारियों के बारे में सोचते हैं और जवानों से भेदभाव करते हैं। ये एक कड़वा सच है। यानी दोस्तों इस तरीके की बातें आप प्रेसिडेंट को, पीएम को, डिफेंस मिनिस्टर को लिख के भेज रहे हैं, तो दोस्तों इसका कोई इंपैक्ट पड़ेगा जवानों पर, कुछ असर पड़ेगा?
दोस्तों, कुछ भी नहीं होगा। इस तरीके की अगर आप बातें इनको बता रहे हैं कि यूरोपियन कंट्रियों में से जो वहां पर दिया जाता था वो भारत में लागू करे, अधिकारियों ने ये किया हमारे साथ, अधिकारियों ने वो हमारे साथ किया, इस तरीके की दोस्तों आप चीजें बता रहे हो इतने बड़े लेवल पर, इतने लेटर में, दोस्तों इसका कुछ होने वाला नहीं है। अपनी जायज मांगों को रखिए, मैं पहले भी video में समझाता हूं, जायज मांगों को रखिए। किसी को उल्टा सीधा बोलना, नीचा दिखाना, ये सही बात नहीं है। और इन चीजों को आप इतने बड़े लेवल पे लेके जा रहे हो, कोई भी दोस्तों नहीं सुनवाई होगी इस पे। महोदय, हम मांग करते हैं कि यूरोपीय देशों की तर्ज पर जहां सेना जवानों और अधिकारियों को यानी Msp दिया जाता है, भारत में भी लागू किया जाए। दोस्तों ये चाहते हैं कि यूरोपीय देशों की तर्ज पर जहां सैन्य जवान अधिकारियों को सबको समान दिया जाता है, वो सारी चीजें JCO's ORs को भी लागू हो। दोस्तों इक्वल Msp के हक में मैं भी हूं, JCO's को, ORs को, इनकी भी इक्वल Msp होनी चाहिए। दोस्तों अब वो किस तरीके से होगी दोस्तों ये अब गवर्नमेंट को देखना है। दोस्तों अब लास्ट पॉइंट देखिए क्या लिखा है। महोदय, यदि सरकार जवानों को अधिकारियों के Msp के बराबर पंद्रह पांच सौ रुपए नहीं दे सकती तो अधिकारियों के Msp को भी जवानों के बराबर पांच हजार दो सौ रुपए किया जाना चाहिए और शेष अधिकारियों से पंद्रह पांच सौ रुपए के आधार पर दिया गया ब्याज सहित वापस लिया जाए। दोस्तों इनका कहना है कि जिस तरीके से ऑफिसर्स को पंद्रह पांच सौ Msp मिली हुई है और यही पंद्रह पांच सौ Msp O R JCOs की भी करे। दोस्तों ये ठीक बात है, अगर ओ आर JCO's की भी पंद्रह पांच सौ हो जाती है तो सबसे अच्छी बात होगी। इनका कहना है लेकिन अगर ओ आर JCO's को अगर पंद्रह पांच सौ नहीं मिलती तो ऑफिसर्स की भी कम कर दी जाए और जो उनको इतने सालों से मिली हुई है बढ़कर Msp वो इंटरेस्ट रेट के साथ वसूल किया जाए। दोस्तों इसका मतलब है कि आप ऑफिसर्स की पे pension कम कराना चाह रहे हैं और दोस्तों इस लाइन को कोई इंपॉर्टेंस नहीं मिलेगी, चाहे आप प्रेसिडेंट को भेजें, चाहे आप पीएम को भेजें, चाहे आप डिफेंस मिनिस्टर को भेजें, कहीं भी भेजें। दोस्तों एक और चीज मैं आपको समझाता हूं, इस तरीके के जो थॉट्स हैं जो लिखे गए हैं ये वाकई में गलत हैं। इस तरीके की मांगे कोई सरकार नहीं सुनेगी, चाहे प्रेसिडेंट, चाहे डिफेंस मिनिस्टर, चाहे पीएम मोदी साहब। दोस्तों जो ऑफिसर्स को Msp मिल गई पंद्रह पांच सौ, वो तो कम नहीं होगी, क्योंकि दोस्तों अगर उनकी कम कर दी तो दोस्तों ये सब ऑफिसर्स जाएंगे फिर कोर्ट केस करने और मामला गड़बड़ा जाएगा।
इसलिए दोस्तों ऑफिसर्स की तो आप भूल जाइए कि उनकी पे pension या Msp कम कर दें, बिल्कुल नहीं। जवानों की बढ़ा सकते हैं, ये एक नीति के अंदर आता है, रूल्स में आता है कि जिनकी कम है उनकी बढ़ा सकते हैं, चाहे Msp हो चाहे पे और pension हो, लेकिन जिनको ऑलरेडी मिल चुकी है बढ़ी हुई वो कम नहीं हो सकती। तो दोस्तों ये जो डिमांड है ये वहीं कैंसिल हो जाती है कि अगर JCO's की ORs की वो पंद्रह पाँच सौ नहीं करते तो ऑफिसर्स की कम कर दे, और जो ऑफिसर्स को पहले से दे रखी है बढ़ी हुई Msp या फिर जितना भी दोस्तों ब्याज लगा है उसमें, वो वापस ले लिया जाए। कभी नहीं होगा दोस्तों, इसमें कोर्ट भी कुछ नहीं कर पाएगा, वो सिर्फ ज्यादा से ज्यादा ऑर्डर दे सकता है ओ आर JCO's की Msp बढ़ा दी जाए, वो भी किसी रूल्स रेगुलेशन के अंतर्गत। पे और pension Msp बढ़ाई जा सकती है, लेकिन ऑलरेडी जो पहले से मिल गई है, चाहे ऑफिसर्स हो चाहे कोई भी हो, वो कम नहीं हो सकती। क्योंकि दोस्तों अगर वो कम हो गई तो दोस्तों इस पर फिर बहुत से कोर्ट केस बनेंगे, ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक चला जाएगा। इसलिए ये बात यहां पे डिक्लाइन हो जाती है। तो ये जो मांग उठाई गई है साबका सैनिक संघर्ष कमेटी के द्वारा, बिल्कुल गलत मांग है, इस पे कोई सुनवाई नहीं होगी। अगर आप भी इनके साथ इसी मांग को लेकर पहुंच रहे हैं जंतर मंतर पे तो आपका टाइम खराब होगा। तो दोस्तों ये चीज आप समझ लीजिए, मैं सीधा फैक्ट की बात करता हूं, एकदम फैक्ट की, आपको उलझाने की बात नहीं करता हूं। जो सही है, जो रियल है, वही चीज मैं आपको समझाता हूं। तो दोस्तों इक्वल Msp की जहां तक बात है वो आपके हक में है, वो मिलनी भी चाहिए आपको, आपकी ओ आर JCO's की Msp बढ़ा देनी चाहिए। लेकिन दोस्तों जो ऑलरेडी मिल रही है ऑफिसर्स को, अगर आप वो कम करने के चक्कर में हैं या उनको जो पे pension मिल गई है उनको कम करने के चक्कर में है, this is not the right thing, ये एक सही चीज नहीं है। तो दोस्तों सही मांग अगर आप रखते हो भारत सरकार के सामने, सही लेटर लिखते हो सही में, तब दोस्तों आपकी मांगे सुनी जा सकती हैं और उसके बेस पे रिप्लाई भी दिया जा सकता है। लेकिन अगर ये मांगे उठ रही हैं कि अगर हमें नहीं मिलती तो उनकी कम कर दो या उनकी पे pension छीन लो, ये गलत बात है। फिर मैं आपको बता रहा हूं, इस तरीके की बातें वही करते हैं जो इलिटरेट पर्सन है, जिनकी समझने की, सुनने की क्षमता खत्म हो चुकी है। दोस्तों आप बुरा मत मानिएगा मेरी बात, मैं आपको ये रियल फैक्ट बता रहा हूं और मैं आपका सम्मान भी बहुत करता हूं, आप मेरे से बड़े हैं, मैं आपका सत्कार करता हूं, नमस्कार करता हूं। दोस्तों आप मुझे ये मत बोलेगा कि मैं ऑफिसर्स का सपोर्ट कर रहा हूं, मैं इनका सपोर्ट कर रहा हूं।
दोस्तों, मैं सिर्फ सही बात को लेकर चलता हूं। तो दोस्तों ये चीजें मैंने आपको समझाई। तो दोस्तों आपकी क्या राय है इस पे आप नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं। Video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.